हलो फ्रेंट्स मैं राज शर्मा स्किल्स आज्टोम्बाइल की तरफ से आप सबको सागत करता हूं आज हम इस गाड़ी पर काम कर रहे हैं जो कि है फॉक्स विगन वेंटो आज हम देखेंगे कि फॉक्स विगन वेंटो में आटोमेटिक ट्रांसमेशन कैसे करते हैं इस कार में मल्टिपल काम हैं जैसे कि इसके ब्रेक पैट्स चेंज करना इसका जो स्टेरिंग रैक है उसमें काफी नॉइस है तो स्टेरिंग रैक चेंज करेंगे हम इसमें और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ना क लोगों ने इसके जो डिस्क है ब्रेक डिस्क वह हम लोगों ने निकाल लिए इसके ब्रेक पैट्स हैं जो हम चेंज करने वाले हैं काफी थोड़े बचें इसलिए कस्टम को सजेस्ट किया गया कि चेंज करा लिजए अदर वाइस फिर एक दो महीने में वापिस आना पड़ेगा चेंज करने के लिए और इस साइट के तो बहुत जादा कम बचेंगा ब इस प्रॉब्रम के आता है ना कि डिस्क में बहुत जादा लाइनिंग सा जाती है रफ हो जाती है इन शॉट तो इस रॉफनेस को हटाने के लिए एक बार डिस्क जो है इसको स्किमिंग कर लेना चाहिए सो यह हम खोल चुके हैं प्लस हमने यहां से इसका स्टेरिंग रेक भी उतार दिया है स्टेरिंग रुआ है रेक जो है उसको उतारने के लिए आपको पुरा धड़ी खोलना पड़ता है यह इसका नीचे का सब फ्रेम जिसे हम कहते हैं यह पूरा खोल दिया हम लोगों क्योंकि काफे पुराने हो गए अपको इस रबड़ के हैं तो रबड़ के एक लाइफ होती है इसके बाद हो अपना कड़क हो कर टूपना शुरू कर देता है और इधार आप देख सकते हैं यह इसका स्टेरिंग रेक है और यह इसके टाइरोडेन बोल जोइंट है जो कि य कि यहां लगते हैं के इसां पर लगता है और हिये कि आए समलोगों ने इसका जी 2 उसको रिपार ना करने का प्लानर किया जो ऑने कशी का एक खराब है और करते हैं तो उसमें पैसा वेस्ट आप याश्ट यह राटने चाहर मधा जो की यू का है जो की हमेंUD दिस में वाकि वहां से लेके आने नर्षن सब साथ में लगे वा है तो अगरम तरिंग रिपेर भी करते हैं तो अधाइट इन चार रुपे तक जाता है और इसके बाद अगर सबसें इसका तीन जार रुपे पकड़ता है कि तीन जार रुपे मेरे जो इस्टेरिंग राखा रिपैर हुआ फिर मुझे जाना है इसके टाइरोडेंड बोल जोइंट लेने यह अप्रॉक्सिमेटली तोनों साइट के टाइरोडेंड बोल जोइंट तीन हजार साधी तीन हजार पकास कुछ आएंगे शाहर तो इससे बेटर है कि आठेजार में में जब पूरा स्टेरिंग राखा रहा है एंड बाकि उसके बाद हम लोग इसका आटमेटिक ट्रांसमेशन सर्विस करेंगे तो यहां से बैटरी वगर हम लोगों निकाल दिया है इसका जो ओयल ड्रेन करने के लिए नीचे जाना पड़ता है नीचे से ओयल ड्रेन होगा एंड ओयल फिलिंग करने के लिए जो इसका आटमेटिक ट्रांसमेशन ओयल फिल करना है वह यह अगर आप नट देखेंगे यह अपना EBS मॉड्यूल है जस्ट उसके नीचे की तरफ यह अगर आप देखेंगे यह अधि जहां पर इमिरी फिंगर है यहला नट हमें खोलना होगा अटेँ की होगी इसमीं स्टार एलन की लगेगे जिससे खूलेगा है वहां से हमें ऑईल फिल अप करना है और यहां से हमें इसको खूल कर ऑल निकाल देना है तो यह प्रसेस है का ओ přिल्मो करने करना कि एक चीज्जक करनी की जो है का कर जब इसमिल को ठंटी है तो उस केस्मने आपको आपको ऑ्टोमेटिक ट्रांस्मिंशन नहीं स्विस करने श 이용 manufacture करने से पहले हैं एक दो screen के कर दें वह अच्छा होता है इसके बाद आप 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 आटमेटिक ट्रांस्मिशन सर्वीस करें तो ठीक है मैं वीडियो कंटीनियू करता है यह स्टेरिंग रैक आज सुभ़ह आया है एक्शली अपने वाला स्टेरिंग रैक है अब एक आप इसेज स्टेरिंग रैक है यह मैं पर फिट हो जाएगा भी एंद इसके बालेंस रोट बूश्स भी चेंज हो जाएगा तो तो इस टेरिंग रेक इस टेरिंग रैक का जो काम है वह खतम हो जाएगा कि अच्छली सस्पेंशन में जो आवाज आ रही थी वह भी बहुत कम हो जाएगी क्योंकि स्टेरिंग रेक के वाज़े से बहुत जादा आवाज आ रही थी तो प्रॉब्म सॉल हो जाएगी अब बैलेंस राट बुश का भी इशु था तो वह भी सॉल हो जाएगा इस ब्रेक डिस्क के हम लोगों ने स्क्रीमिल करा दिया इसको अब देख सकते हम प्लीन हो चुकी होगा आज़े दोनों साइट से हैं और यह इसके ब्रेक पैट से हैं अब उसको पूरा एक सैट आता है प्रंट के दोनों सेट के ब्रेक ने सब्सक्राइब भी स्विश दिस्क को यां फिटिंग कर देंगे अब यह सब इसको साफ कर रहा है, साफ करके इसको अच्छे से सर्विस करते हैं, फिरम इसको आपी से फिटिंग करेंगे है, डिस्क लग गया है, फिटिंग हो गया है, और डिस्क फिटिंग करने के बाद यह वाला एक स्कूरू हो रहता है, जो प्लोगाना होता है याथ से, और नियु ब्रेकपाट के दो दिखिते हैं इसका आटमेटिक ट्रंसमिशन ओयल जो है वो निकालते है अब है इसको खूला है यह वाल इसका लल्व साथ होता है पहले इसको इसे निकालना है यह खोला है यह से पूरा ओयल ग्रेंगा यह जो है इसका फिल्टर हो यह निकालना होता है जब पुराः ट्रेन करना हो उसे मिकटाल से निकालकर इस नीचे के चॉशे में को यह इसके ओपर हमने एना पॉंड्ड जो होता है वो लगा दिया चारो तरफ ताकि जब मैं उसे फुटिंग करें तो प्रॉपर तरीके से चपक जाए तो इसमें 5.3 लिटर जाएगा तो उसके लिए हमने हम लोग यूज करने वाले कैस्ट्रोल का ट्रांसमेक्स की ट्याएफ यह हमने 6 लिटर मंगाये हुए एक दो तीन चार पारणचे आपको ऐसे एक पाइप बना कर अगर आप करेंगे तो पाइप जो है जाएगा उसमें इस तरके पूरा जितना भी आइल है आपको डालते रहना है आप लोगों ने देखा किस तरह आउटमेटिक ट्रांसमेशन सर्विस करते हैं और हम लोगों ने ब्रेक पैट्स भी चेंज किये और इसका स्टेरिंग भी चेंज किया आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसा लाइक की किजिए कमेंट कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू